हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है जीके ओशन यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. देखिए, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित जीके करंट अफेयर और सेंसस से रिलेटेड टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। देखिए, सोनभद्र जिले को स्पर्श करती हैं कितनी राज्य की सीमाएं? तो देखिए, जो सोनभद्र जिला है वो राज्य के चार चार राज्य की सीमाओं को स्पर्श करता है, जो कि छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है, झारखंड और बिहार। याद कर लेना आपको, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न है आपके सामने, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले का जनघनत्व सबसे अधिक है? ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर या चित्रकूट। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा चित्रकूट। ठीक है, कितना है इसका जनसंख्या घनत्व? ये है 308। ठीक है, बात की जाए ललितपुर की तो ललितपुर की है 242, सोनभद्र की है 270 और हमीरपुर की है 275। ठीक है, याद कर लेना है आपको सब उत्तर प्रदेश के किस जिले का जनत जल घनत्व सबसे अधिक है, तो ये है चित्रकूट। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके सामने, उत्तर प्रदेश में सिंचित क्षेत्र का सही घटता क्रम प्रदर्शित करना है आपको। ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पे सिंचित क्षेत्र का सही घटता क्रम पूछा है। ठीक है, तो आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखा है, आपको बताना है यहाँ पे क्या होगा हमारा सही आंसर। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो क्या है, उत्तर प्रदेश में सिंचित क्षेत्र का सही घटता क्रम हो जाएगा, पहले होगा पश्चिमी, फिर केंद्रीय, देन पूर्वी, देन बुंदेलखंड। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र की मुख्य फसल कौन सी है? गेहूं, चावल, दलहन या गन्ना? तो देखिए, जो उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड वाला एरिया है वहाँ की जो प्रमुख फसल है वो है पल्स यानी कि दलहन। तो ऑप्शन नंबर सी है हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2001-11 की जनसंख्या के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य कौन सा है? मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या बिहार? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा मेघालय। ठीक है, शिलोंग है मेघालय की कैपिटल। ठीक है, यहाँ पे जो पहाड़ियाँ पाई जाती हैं ये भी आपको याद कर लेना है, ये है गारो, खासी और जंतिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, राजघाट नहर से निम्नलिखित में से कौन सी एक जिला लाभान्वित नहीं होता है? ठीक है, नहीं होता ये पूछा गया है आपसे। चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो देखिए, जो राजघाट नहर है इससे जो प्रॉफिट होते हैं जिन जिलों के, वो नाम है ललितपुर, झांसी, हमीरपुर और जालौन। ठीक है, ललितपुर, जालौन और हमीरपुर, और दूसरा एक है कौन सा, एक है झांसी। तो आपको याद कर लेना, महोबा नहीं होगा, झांसी होगा। चारों नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए।
वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र है? ऊपरी गंगा, शारदी शारदा नहर, यमुना नहर या निचली गंगा नहर? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में ऊपरी गंगा नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है हमारा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश में शिशु लिंगानुपात निम्न निम्न स्थान क्या है? ठीक है, उत्तर प्रदेश में शिशु लिंगानुपात में स्थान क्या है? श्रावस्ती का सबसे नीचा स्थान पूछा है, श्रावस्ती, मेरठ, बलरामपुर या बागपत। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा, उत्तर प्रदेश में वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार शिशु लिंगानुपात में सबसे नीचे का स्थान बागपत का है। ठीक है, कितना है ये भी आपको याद होना चाहिए, 841। ठीक है, ये 1000 में बागपत। अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2005 में घोषित कृषि नीति में किस वर्ष तक कृषि में 4% वृद्धि दर करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, वर्ष 2020 तक। क्वेश्चन फिर से पढ़िए, क्या दे रखा है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2005 में घोषित कृषि नीति में किस वर्ष तक कृषि में 4% वृद्धि दर करने का लक्ष्य निश्चित किया गया है? तो यह है 2020। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा पिछड़े ग्रामों में सर्वांगीण विकास के उद्देश्य से कौन सी योजना लागू की गई है? चार ऑप्शन आपके यहाँ सामने दे रखा है, मुख्यमंत्री ग्राम संरक्षण मंत्री समग्र ग्राम विकास योजना, हमारा गांव हमारा भविष्य योजना या ग्राम निधि संरक्षण योजना। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा हमारा गांव हमारा भविष्य योजना। ठीक है, उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल द्वारा पिछड़े ग्रामों में सर्वांगीण विकास के उद्देश्य से हमारा गांव हमारा भविष्य योजना जो है स्टार्ट किया गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, उत्तर प्रदेश के संबंध में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? सिगरेट उद्योग सहारनपुर, जूट उद्योग सहजनवा, तांबे के बर्तन बरेली और पॉटरी बर्तन उद्योग खुर्जा। तो देखिए, जो पहली बात तो यहाँ पे सिगरेट उद्योग दिया है, ये सहारनपुर सही है, जूट उद्योग का सहजनवा भी सही है। देखिए तांबे के बर्तन का उद्योग ये बरेली में नहीं है, ये कहाँ पर है? ये जो है मथुरा में है। ठीक है, मथुरा में। और बाकी पॉटरी बर्तन के लिए खुर्जा सही है। तो ऑप्शन नंबर सी गलत दे रखा है, बाकी सारी चीज़ों को आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस एक नगर का प्राचीन नाम अयाज अयाजशाह था? ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न, ये है अयोध्या। ठीक है, अब तो फैजाबाद का नाम बदल के अयोध्या कर दिया गया है।
क्वेश्चन दे रखा है, आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा मंदिर कहाँ पर स्थित है, फिर आपको इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर बताना है। तो पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। देखिए जो यहाँ पे दे रखा है रेणुकेश्वर महादेव मंदिर, ये कहाँ पर है? ये है कहाँ पर? ये है आपका जो है सोनभद्र में, ठीक है। उसके बाद मकरबई मंदिर, मकरबई मंदिर है महोबा में। माँ से याद कर लीजिए, मकरबई, माँ से है महोबा। एक सेकेंड, हाँ, तो रेणुकेश्वर मंदिर कहाँ पर है? सोनभद्र। मकरबई मंदिर महोबा। व्यास टीला ये जालौन हो जाएगा इसका, ठीक है, व्यास टीला जालौन हो जाएगा। और देवकली मंदिर ये औरैया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आपके सामने। पुरुष साक्षरता की दृष्टि से निम्नलिखित जिलों का सही अवरोही क्रम आपको बताना है, अवरोही क्रम बताना है आपको, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, औरैया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा सही आंसर? तो पुरुष साक्षरता, मेल लिटरेसी की बात की जा रही है। अवरोही क्रम क्या होगा? तो पहले आ जाएगा हमारा गौतम बुद्ध नगर, फिर औरैया, फिर गाजियाबाद। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा correct answer, one three and two. याद रखिएगा अवरोही क्रम है, डिसेंडिंग ऑर्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार करें, कन्नौज, हरदोई, सीतापुर या उन्नाव, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि उपयुक्त जिलों में से किससे होकर आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे नहीं गुजरता है, ठीक है, नहीं गुजरता है ये बताना है। तो देखिए जो आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे की लंबाई कितनी है, ये है 302 किलोमीटर, ठीक है। और इस मार्ग में पड़ने वाले जिले कौन से हैं? आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर नगर, ठीक है, उन्नाव, हरदोई और लखनऊ। तो जो बी है यानी कि सीतापुर, ये नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक बेमेल है, ठीक है। पहली बात तो लोधेश्वर मंदिर बाराबंकी में है, बिल्कुल सही है। दशावतार मंदिर देवगढ़ सही है। कनक भवन ये कन्नौज में नहीं है, कनक भवन कहाँ पर है? अयोध्या में है, ठीक है। अभी मैंने आपको अयोध्या का प्राचीन नाम बताया था, बताइए क्या है प्राचीन नाम, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। और जय के मंदिर कानपुर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है कौमी एकता सप्ताह का उत्तर प्रदेश में आयोजन कब होता है, ठीक है। कौमी एकता सप्ताह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है। कौमी एकता सप्ताह ये मनाया जाता है कब? 19 से 25 नवंबर के मध्य, ठीक है। और आपको एक चीज़ और याद कर लेना, देखिए उत्तर प्रदेश राज्य में भूजल दिवस 10 जून को मनाया जाता है, ये भी आप लोग याद कर लीजिए, 10 जून को मनाया जाता है क्या? उत्तर प्रदेश में भूजल दिवस, ठीक है। पर्टिकुलर उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। और कौमी एकता सप्ताह ये 19 से 25 नवंबर के मध्य मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट और बेसिक क्वेश्चन है, बट आपको याद होना चाहिए। उत्तर प्रदेश सरकार के राजकीय चिन्हों में से निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो देखिए मछली होती है, तीर भी होता है, और धनुष और तलवार दे रखा है, धनुष भी होता है, तलवार नहीं होता है, ठीक है, तलवार नहीं होता है।
ठीक है, तो उत्तर प्रदेश सरकार के राजकीय चिन्हों में से तलवार नहीं है, बाकी तीर, मछली और धनुष है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, जिला और मुख्यालय इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। जिला दे रखा है और इसका मुख्यालय दे रखा है। ठीक है, तो जो यहाँ पे दे रखा है आपका अमेठी, कौशाम्बी, जालौन और अंबेडकर नगर। ठीक है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है सही नहीं है। देखिए अंबेडकर नगर जिले का मुख्यालय अकबरपुर में है। ठीक है, अकबरपुर माती नहीं, अकबरपुर में है। जालौन का उरई होगा, कौशाम्बी का मंचनपुर, अमेठी गौरीगंज। तो जो हमारा करेक्ट आंसर है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाए, क्योंकि ये अकबरपुर है, अकबरपुर माती नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस योजना का संबंध बाल श्रम उन्मूलन से है? तो देखिए जो उत्तर प्रदेश के श्रम विभाग द्वारा श्रमिक बच्चों का बाल श्रम से मुक्ति दिलाने के लिए और इनका सामाजिक, शैक्षणिक और नैतिक विकास करने के उद्देश्य से एक योजना चलाई गई थी। इस योजना का नाम है नया सवेरा योजना और ये योजना सोलह जून सोलह जून 2017 से स्टार्ट की गई थी। ठीक है, नया सवेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पहला उर्दू अखबार कौन सा था? तो देखिए उत्तर प्रदेश में उर्दू का पहला अखबार आगरा कॉलेज के प्रोफेसर सी फेंक ने 1846 में सरदल अखबार नाम से आगरा से प्रकाशित किया था। ठीक है, सरदल अखबार। ठीक है, और 1989 में राजकीय भाषा उर्दू भी बना दी गई थी। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस में से हिंदी थी और 1989 में उर्दू और ये सरदल अखबार, ये भी आपको फैक्ट याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार मृदा प्रदेश के जिस जनपद में पाई जाती है उसका नाम बताना है। ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है। पहले तो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मार मृदा से संबंधित याद कर लेना है। देखिए मार मृदा काली मिट्टी का ही स्वरूप होता है और ये जो अग्नेय समूह की चट्टानें होती हैं, इग्निशियस रॉक होती हैं, उनसे निर्मित होती हैं और ये महीन होती हैं, नमी का अभाव रहता है और जल प्राप्त होने पर ये गोंद के समान चिपचिपी हो जाती हैं। एग्रीकल्चर के लिए अच्छी नहीं होती हैं। ठीक है, एग्रीकल्चर के लिए अच्छी नहीं होती हैं और ये झांसी में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठासी हज़ार ऋषियों की तपस्थली के रूप में प्रसिद्ध संकीसा स्थित कहाँ पर है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन आपको पता है और इंपॉर्टेंट भी है ये, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। देखिए संकीसा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद जनपद में स्थित है और महाजनपद युग में संकीसा पांचाल जनपद का प्रमुख नगर था। ठीक है, और यहाँ अट्ठासी हज़ार से अधिक ऋषियों की तपस्थली के रूप में भी जाना जाता है फर्रुखाबाद। ठीक है, option number D. Next question है, वर्ष अठारह सौ सत्तर में शाहजहांपुर से आर्य दर्पण नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किसने शुरू किया था? आपके सामने चार ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। देखिए अठारह सौ सत्तर में महर्षि दयानंद ने शाहजहांपुर में आर्य दर्पण साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन शुरू किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
देखिए इस क्वेश्चन को मैंने कई बार आपसे डिस्कस किया है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा जो है यहाँ पे सही है, कवि का नाम, कवि लेखक में से कौन सा सही है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा। दो क्वेश्चन मैंने पूछा है आपसे, एक अयोध्या का प्राचीन नाम और इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम। क्वेश्चन है आपको बताना है कि सोनभद्र जिले में क्या क्या यहाँ पे पाया जाता है, यूरेनियम, एंडालुसाइट, पायराइट या डोलामाइट। ठीक है, आपको बताना है कि यहाँ पे क्या क्या पाया जाता है। तो देखिए यू सोनभद्र में यूरेनियम के लिए उत्तर प्रदेश में ललितपुर जिला है, पहली बात तो ललितपुर होगा यूरेनियम के लिए, तो पहला तो हट ही गया। ठीक है, बाकी एंडा एंडालुसाइट, पायराइट और डोलामाइट ये जो है सोनभद्र जिले में पाई जाती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधा स्वामी पंथ से संबंधित दयाल बाग स्थित है कहाँ पर? ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, कानपुर, मथुरा, आगरा, बुलंदशहर। तो राधा स्वामी पंथ से संबंधित दयाल बाग कहाँ पर है? आगरा में है। तो यहाँ पे हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। आई होप ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, हेल्पफुल हो। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much for watching. Thank you.